दोस्तों नमस्कार, मैं umesh kumar kushwaha बहुत दिन के बाद अपने बाड़े का वीडियो बना रहा हूँ। और जैसा कि आप देख रहे हैं सभी बकरियों को खाना दिया गया है और बकरियाँ सब खा रही है। तो यदि आप बकरियों के लिए सही स्ट्रक्चर में बाड़ा बनाते हैं तो आप आसानी से bakri palan कर पाएंगे, इरिटेट नहीं हो पाएंगे। वीडियो में मैं बहुत कुछ बताऊंगा कि आप bakri palan में कैसे सफलता पा सकते हैं, क्या आपको करने चाहिए, बाड़े का रख रखाव कैसे होने चाहिए। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। जैसा कि आप देख रहे हैं उधर छोटे बच्चे हैं जिनको खाना दिया गया है और वो भी बहुत ही तरीके से खा रहे हैं, यानी खाने का कोई बर्बादी बिना किए हुए वो खाने में लगे हुए हैं। और जो बच्चे खा लिए हैं वो साइड में होकर बैठ गए हैं या घूम टहल रहे हैं। तो यहाँ से वहाँ तक आपको मैं दिखा रहा हूँ कि देखिए बाहर मैंने टब करके रखा है और इनमें मैं चारा दिया हूँ और बकरियाँ बिल्कुल दौड़ पड़ी है खाने के लिए। तो यदि बकरियाँ स्वस्थ है, समय से डिवॉर्मिंग करते हैं, समय से वैक्सीनेशन लगाते हैं, तो फिर बकरियाँ बिल्कुल खाएगी, क्योंकि पेट में जब कीड़े नहीं हैं, स्वस्थ है, वैक्सीन लगा हुआ है और आपको ये पता है कि हमें खिलाना क्या है, यानी डाइट का शेड्यूल आपको पता है, तो बिल्कुल बकरियां खाएगी। बहुत सारे भाइयों का शिकायत रहता है कि मेरी बकरी तो खाती नहीं है जी, खाएगी, उसका जो आवश्यकता है वो पूरा करेंगे तो बिल्कुल बकरी खाएगी। सबसे बड़ी बात, आपको अब बरसात आने वाला है और बरसात में बहुत ज़्यादा परेशानी उनको होता है जो व्यवस्था सही से नहीं किए हैं, यानी जो छावनी छप्पर है जिसका रिपेयरिंग कर लें, जैसा कि मैंने कर लिया है। ये फूस का था तो ये सड़ गया था और पानी टप टपक सकता, सकता था बरसात में, तो मैंने करकट लगा दिया। और इससे पहले मैंने फूस लगाया था, यानी घास फूस दिया था, उसके ऊपर तिरपाल लगाया था और पीछे के एरिया में पहले से ही करकट था। तो जैसे जैसे धीरे धीरे आदमी आगे की ओर बढ़ता है, अपना काम को बढ़ाता है, अपने तरीकों में कुछ बदलाव करता है, क्योंकि वो चीज़ों को उसने झेला, वो परेशानियों को झेला और कहाँ क्या दिक्कत आया उसके बाद उसमें उसका संशोधन करता है, यानी आगे समस्या ना आए इसके लिए वो प्रयास करता है। तो हमने करकट दे दिया और करकट का जो छावनी मैंने आगे निकाला है, आगे तक कर दिया है। इससे कई फायदे हैं, कई फायदे इसके हैं। एक फायदे तो फायदा तो ये है कि गर्मी का दिन में यदि धूप बहुत तेज हो तो इसका शेडो बन जाता है जहां बकरियां दिन में बैठती है। और अगर हम दोपहर में भी खिलाना चाहें तो इस तरीका से खाना दे देते हैं तो बकरियां यहाँ आके खाती है और इनके ऊपर धूप नहीं लगता। तो इस तरीका से भी आप कर सकते हैं कि आगे की ओर निकाल दें ताकि बकरियों को इसे छांव मिले, बारिश हो तो पानी आगे की ओर चल जाए। और टब कैसा लगाया कि बकरियां गर्दन बाहर निकाल के खाए और चारे की बर्बादी ना हो, यानी इसे छींटे नहीं। bakri palan में आपको इन बातों को ध्यान देना होगा, क्योंकि बकरियां जितना खाती है उससे कई गुना ज़्यादा वो बर्बाद करती है। तो सभी बकरियों को दिया गया है, क्षेत्रीय बकरियां हैं यानी देसी बकरियां हैं, और इन बकरियों में से कुछ बकरियों को मैंने हटाया है यानी सेल किया है, क्योंकि मेरा मकसद है मिक्स ब्रीड पे काम करना और इधर मिक्स ब्रीड के बच्चे तैयार हो रहे हैं। ये इनको दिया गया है अभी खाना और 10 मिनट भी नहीं लगा, ये बिल्कुल चट कर गए, खा के बिल्कुल निश्चिंत हो गए। तो मैं पहले ही बोला, यदि आप खाने देने का तरीका आप जानते हैं, खाने का तरीका जानते हैं और बकरियां डिवॉर्म है, वैक्सीनेटेड है, तो फिर यही नतीजा आपके सामने मिलेगा। और कहीं से भी फार्मिंग का शुरुआत करते हैं तो इक्का दुक्का ही सही फार्म की सेट बकरियां लाएं ताकि आपको परेशानी ना हो। वीडियो में ज़्यादा लंबा मैं नहीं खींचूंगा, बस बस बताने के लिए हूँ कि भाई आप किस तरीका से बच्चे को बचाव कर सकते हैं। छोटे बच्चे हैं जो ढाई महीने कुछ तीन महीने के हुए हैं, अब ये भी चारा पकड़ लिए हैं, ये भी चारा कुछ कुछ खाना शुरू कर दिए हैं और इनको मैंने देना शुरू किया है। और ऊंचाई पे बनाया गया है ताकि बच्चे अगर पेशाब करें तो नीचे चला जाए और बच्चे बिल्कुल हाइजेनिक और साफ सुथरे रहें, अमोनिया गैस से इनका बचाव हो। तो यदि बच्चे को आप बचाना चाहते हैं तो ऊंचाई पे रखें। ये जो आप बच्चे देख रहे हैं ऊपर हैं, और इसके अलावा आपने नीचे बच्चे देखे जिसको मैंने खाना भी दिया, तो इससे वो बड़े बच्चे हैं, इससे बड़े बच्चे हैं जो बच्चे अभी केज पे हैं, जो नीचे बच्चे खा रहे हैं उससे छोटे हैं। हाँ, कद में बड़े इसलिए हैं क्योंकि ये ब्रीड ही अलग है, यानी ये बोर नस्ल के बच्चे हैं और इनका ग्रोथ बहुत तेज़ी से होता है। तो ये कीमती बच्चे हैं और इन्हें सेफ रखना होता है। हालांकि सभी बच्चों को मैं छोटा जब बच्चे होते हैं, जब तक तीन माह के नहीं होते, मैं नीचे नहीं उनको रखता, ऊपर ही ऊंचाई पे ही रखता हूँ। हाँ, ये बच्चे बड़े साइज के हैं, वेट गेन तेज़ी से करते हैं तो थोड़ा बड़े आपको लग रहे हैं, लेकिन जो नीचे अपनी मैंने दिखाया इससे वो बड़े बच्चे हैं, तभी नीचे वो उसको उतारा गया है, यानी ईटी का टीका उन्हें लगा दिया गया है तो नीचे उतारा हूँ। और ये, ये सभी बच्चों को अभी ईटी का वैक्सीन नहीं लगा है तो नीचे इनको नहीं रखा गया है ताकि ये किसी फंगस युक्त चारा अगर खा लें तो आंत का बीमारी कहीं ना हो जाए, इससे बचाव के लिए इनको ऊंचा रखा गया है। तो bakri palan में आपको बहुत कुछ सावधान रहने हैं। और बरसात का जैसे ही मौसम अब शुरू होने वाला है कुछ दिनों बाद, अभी वक्त है, तो बरसात शुरू होने से पहले एफ एम डी का टीका जरूर लगा दें, मुँहपका खुरपका का टीका जरूर लगा लें ताकि बरसात में खुरपका मुँहपका रोग से आप बकरियों को बचा सकें, यानी एफ एम डी से बचा सकें। और बाड़े का स्ट्रक्चर बिल्कुल अगर आप फिर से दोहराऊंगा कि मैंने जिस तरीका से बनाया तो मुझे किसी भी प्रकार का दिक्कत नहीं होता है। जो बकरियों को अभी मैं खाने में दिया हूँ और ये बकरियाँ इतना जल्दी खाना खाकर चट कर गई और इधर एक खाने में लगी हुई हैं। तो लगातार आर सी टी का क्लास चल रहा है नया सिलेबस के अनुसार, बैक टू बैक क्लास चल रहा है, समय नहीं मिल पा रहा है तो मैंने अभी वीडियो मैं बना नहीं रहा हूँ और जैसे ही मौका मिलेगा फिर से मैं वीडियो बनाना शुरू करूँगा। आज मैंने बस ये दिखाने के लिए वीडियो बनाया कि आप इस तरीका से सही रख रखाव करके चारा बिना बर्बाद किए हुए बकरियों को खिला सकते हैं। और सावधान रहें, एफ एम डी का टीका लगाने की तैयारी कर लें। सभी टीके ज़रूरी हैं, लेकिन एफ एम डी का टीका तो हर हाल में लगा लें, क्योंकि बरसात में दूसरा बीमारी, बीमारी तो कोई भी हो सकता है, लेकिन एफ एम डी का चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इधर देखिए जो बिल्कुल नवजात बच्चे हैं, यानी कुछ दिन के बच्चे हैं, दूधमुहे बच्चे हैं, उन्हें इधर पिंजरा के ऊपर इन्हें भी रखा गया है। और इधर मैंने दिखाया कि जो बच्चे इधर खा रहे हैं, ये बच्चे ईटी का टीका इनको कंप्लीट हो चुका है, कुछ बच्चों का पीपीआर का टीका लग चुका है, तो इन्हें नीचे रखा गया है। ऊंचाई पर रखने का बस एक ही मकसद होता है कि नमी से बच्चे बचें, और जब वैक्सीनेटेड नहीं है तो बीमारियों का खतरा ज़्यादा है, तो उनके प्रति थोड़ा सजग ज़्यादा रहने होते हैं। बच्चों को आप वैक्सीन लगा चुके होते हैं, यानी फर्स्ट वैक्सीन ईटी का लगा चुके होते हैं, तो एक हद तक आप सुरक्षित हो जाते हैं कि बच्चों का आंत का बीमारी नहीं होगा और आप नीचे भी उसे उतार कर खिला सकते हैं। तो ये देखिए, ये बच्चे भी कितने मज़े से खा रहे हैं। तो बस तरीका ये है कि आप इस तरीका से बनाएं कि उनका जो खाने का टब है वो उनके पहुंच से दूर रहे, यानी ये गर्दन निकाल के खा तो सकते हैं लेकिन इसमें अपना पैर नहीं डाल सकते या इसमें उसके ऊपर आ नहीं सकते। तो कुछ टब मैंने अंदर भी रखे हैं तो उसमें मुझे परेशानी होता है, उसमें बच्चे चढ़कर मलमूत्र कर देते हैं, लेकिन इस टाइप से कर देने पर कोई नुकसान नहीं होता। क्योंकि बच्चे बहुत शैतान होते हैं। लेकिन अगर इस तरीका से बनाया जाए तो इसमें इनका एक नहीं चलता, इसमें गंदगी कर ही नहीं सकते। जो भी खाना है खा लिए और जो बच जाएगा वो भी फिर इसमें सुरक्षित रहेगा। इसे निकाल कर हम बड़ी बकरियों को दे सकते हैं या दोबारा भूख लगने पर ये खा सकते हैं। बकरियों को चारा जब भी आप खिलाते हैं थोड़ा थोड़ा मात्रा में करके दें, भले दिन में तीन या चार बार आपको देना पड़े, लेकिन थोड़ा थोड़ा मात्रा में करके देते हैं तो बकरियां उसे खाएगी और उसको डाइजेस्ट करेगी। यहाँ से वहाँ आप देख रहे हैं बिल्कुल लाइन लगा के बकरियाँ खा रही है, क्योंकि सबका टब मैंने बाहर की ओर रखा है। ये नर बकरा ब्रीडर है, ये खा चुका, बहुत तेज़ी से खाता है। तो अब ये खाने के बाद इधर वो घूम गया और बाकी बकरियां खा रही है। कुछ बकरियां लड़ाई झगड़ा भी कर रही है। तो बकरियों का नेचर है कि खाते समय लड़ाई झगड़ा करना, तो पर्याप्त साधन उनको दें, पर्याप्त जगह रखें, यानी जगह की जगह कम है तो कम संख्या में ही bakri palan करें और धीरे धीरे बकरियां खुद आपको समझा देगी कि भाई कितना जगह में आप मुझे रख सकते हैं और कितना मेरे लिए बिल्कुल सुविधाजनक है। तो मैं इतना चर्चा भी कर रहा हूँ तो ये लोग खाने से बिल्कुल हट नहीं रहे, क्योंकि ये अभ्यस्त हैं, बाड़े में सेट हैं, जन्म इनका बाड़े में हुआ और बाड़े में ही है। तो ये शुरू से ही देखे हैं कि इसी तरीक़ा से हमारा रहन सहन होता है, तो किसी तरीका का इनका परेशानी नहीं होता। अगर आप फार्मिंग करने का प्लान किए हैं और इस तरीका के बकरियाँ आपको मिल जाए तो कहीं ना कहीं से इस तरीका का ही लेना चाहिए, ताकि आप ले जाएं और उन्हें खिलाएं, किसी तरीका का परेशानी ना हो, क्योंकि बकरियाँ ये सब फार्म में सेट है। और इस तरीका से आप अपने लोकल एरिया में फार्म तलाशें जहाँ पहले से फार्मिंग हो रहा हो और उनसे खरीद के bakri palan करें। bakri palan में बहुत बारीकियों को समझना होता है, दवाओं के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो उसके लिए आप बिल्कुल ट्रेंड होकर ही करें, बिना ट्रेनिंग के ना करें। बहुत लोग बहुत तरह की बातें बोलते हैं और आपको अच्छा लगता है क्योंकि आपको लगता है कि ट्रेनिंग में पैसे लग जाएंगे। ट्रेनिंग में पैसे तो लग जाएंगे, लेकिन कितना आपका बचाव होगा ये अभी आप नहीं सोच रहे हैं। और यदि वो पैसे बचाकर बकरी ले आते हैं और विदाउट ट्रेनिंग, तो आने वाले परेशानियों में आप इतना परेशान हो जाएंगे, आने वाले परेशानियों से आप इतना परेशान हो जाएंगे कि आपको लगेगा कि मैं ट्रेनिंग लेके करता तो ये नुकसान से बच जाता। तो यदि आप घर बैठे भी ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो बिल्कुल देसी किसान से, देसी तरीके से जो मैं करता हूँ, हर चीज़ करके दिखाता हूँ आपको, तो वो चीज़ें मैं आपको ऑनलाइन ट्रेनिंग में बताऊंगा, एक एक पहलुओं को बताऊंगा, करके दिखाऊंगा, कब क्या खिलाना है, खाने में मैंने कब क्या दिया और किस तरीक़ा से इसमें क्या क्या मिलाया जो इतने चाव से बकरियां खा रही है, बच्चे को कैसे बचाता हूँ, बीमारी कैसे पहचानता हूँ, बीमारी का इलाज किस दवा से करता हूँ। बिल्कुल एक किताबी नहीं, एक धरातल का ज्ञान, धरती पर का किसान का ज्ञान और एक सर्टिफाइड ट्रेनर से ट्रेनिंग। आप चाहें तो घर बैठे ऑनलाइन ले सकते हैं, इसी नंबर पे व्हाट्सअप करें कि मैं आकर ट्रेनिंग लेना चाहता हूं या फिर घर बैठे ऑनलाइन ट्रेनिंग लेना चाहता हूं। तो ऑनलाइन ट्रेनिंग भी लेना चाहते हैं तो आप व्हाट्सअप कर सकते हैं कि मैं ऑनलाइन ट्रेनिंग लेना चाहता हूं, आपको डिटेल भेज दिया जाएगा और बहुत जल्द शुरू हो रहा है। आप घर बैठे ट्रेनिंग लेकर, जानकारी लेकर सफलतापूर्वक bakri palan कर सकते हैं। तो बहुत दिन के बाद मैंने बाड़े का वीडियो आप लोग के बीच में दिया है और इसके आगे जानकारी वाला वीडियो कि इसके मुझे पीपीआर के टीके लगाने हैं, फिर एफएमडी के टीके लगाने हैं, यानी वैक्सीनेशन करने हैं, वो सभी चीज़ें मैं आप लोग के बीच में शेयर करूंगा। तो दोस्तों नमस्कार, प्रणाम, धन्यवाद।